वेवर्थ पुरान ब्रह्म खंड सावित्री से वेद आदी की श्रिष्टी ब्रह्मा जी से सनकादिक की सस्त्रीक स्वयंभू मनू की सुरुद्रों की पुलस्त्यादी मुनियों की तथा नारत की उत्पत्ति नारत को ब्रह्म का और ब्रह्मा जी को नारत का शाप वैवर्थ पुरान, ब्रह्म खंड, सावित्री से वेद, आदी की श्रिष्टी, ब्रह्मा जी से सनकादिक की, सस्त्रिक, स्वयंभुव मनु की, रुद्रों की उत्र, पुलस्तादी, मुनियों की तथा नारत की उत्पत्ती, नारत को ब्रह्मा का और ब्रह्मा जी को नारत का सौती कहते हैं तदंतर सावित्री ने चार मनोहर वेदोग को प्रकट किया साथ ही न्याय और व्याकरन आधी नाना प्रकार के सास्त्र समोह तदा परम मनोहर एवं दिव्य चतिस रागिनिया उत्पन्य की नाना प्रकार के तालों से यक्त चह सुन्दर राग प्रकट किये सतियुग त्रेता द्वापर कली प्रिय कलियुग वर्ष मास रित तिथी तंड शान आधी दिन रात्री वार संध्या उशा पुष्टी मेधा विजया जया चह कृतिका योग करन कार्तिके प्रिया सति महाशष्टी देव सेना जो मात्रिकाओं में प्रधान और बालकों की इस्ट देवी है इन सबको भी सावित्री ने ही उत्पन किया ब्रह्म, पाद्य और वारा ये तीन कल्प माने गए है नित्य ने मित्यक्त्वी पराध और प्राक्रत ये चार प्रकार के प्रले है इन कल्पों और प्रलेओं को तथा कालब, मृत्यु, कन्या एवं समस्त व्याधियों व्याधी गनों को उत्पन करके सावित्री ने उन्हें अपने स्थन पान कराया ब्रह्म, पाद्य और वारा ये तीन कल्प माने गए हैं नित्य नेमित्यक द्विपरार्द और प्राक्रत ये चार प्रकार के प्रले हैं इन कल्पों और प्रलेओं को तथा काल, मृत्यु, कन्या एवं समस्त व्याधियों को उत्पन करके सावित्री ने उन्हें अपना स्थन पान कराया तदंतर ब्रह्मा जी के प्रिष्ट देश से अधर्म उत्पन हुआ अधर्म के वाम पार्श से अलक्ष्मी उत्पन हुई जो उनकी पतनी थी प्रम्मा जी के नाभी देश से सिल्पियों के गुरू विश्व कर्म उत्पन हुए प्रम्मा जी के नाभी देश से सिल्पियों के गुरु विश्व कर्मा हुए साथ ही आठ महावस्वों की उत्पत्ती हुई जो महान बल पराक्रम से संपन्न थे ततपश्यात विधाता के मन से चार कुमार आविर भूत हुए जो पांच वर्ष की अवस्था के जान से जान परते थे और ब्रम्म तेज से प्रज्वलित हो रहें थे उनमें से प्रतम तो सनक थे ततपश्यात विधाता के मन से चार कुमार आविर भूत हुए जो पांच वर्ष की अवस्था के से जान परते थे और ब्रह्म तेज से प्रज्वलित हो रहे थे उन में से प्रतम तो सनक थे दूसरे का नाम सनन्दन था तीसरे का नाम तीसरे सनातन और चौते ग्यानियों में श्रेष्ट भगवान सनत कुमार थे इनके बाद ब्रह्मा जी के मुख से सुवर्ण के समान कांतीमान कुमार उत्पन हुए जो दिव्य रूपधारी था उसके साथ उनकी पत्नी भी थी वह श्रीमान एवं सुन्दरी वक्त था शत्रियों का बीज स्वरूप था उसका नाम था स्वयंभुव मनु जो स्त्री थी उसका नाम सत्रूपा था वह बड़ी रूपवती थी और लक्ष्मी जी की कला स्वरूपा थी पत्नी सहित मनु विधाता की आज्या का पालन करने के लिए उद्धत रहते थे स्वयं विधाता ने हर से भड़े पुत्रों से जो भड़े भगवत भग्त थे श्रिष्टी करने के लिए का परंतु वे श्री कृष्ण परायन होने के कारण नहीं करने करके नहीं करके तपश्या करने के लिए चले गए इससे जगत पती विधाता को बड़ा करोध हुआ कोपा शक्त ब्रह्मा प्रम्यतेज से जलने लगे प्रभु इसी श्रीव समय उनके ललाट से ग्यारा रुद्र प्रकट हुए उनमें से एक को संहार कारी कालागनी रुद्र कहा गया है समस्त लोकों में केवल वेही तामस या तमोगुनी माने गए है स्वयम ब्रह्मा राजस है और शिव तथा विश्नु सात्विक कहे गए है समस्त लोकों में केवल वेही तामस या तमोगुनी माने गए है स्वयम ब्रह्मा राजस है और शिव तथा विश्नु सात्विक कहे गए है को लोक नाथ श्री किष्न निर्गुन है क्योंकि वे प्रकिर्टी से पड़े है जो परम अज्यानी और मुर्ख है वे ही शिव को तामस तमोगुनी कहते है वे शुद्ध सत्व सरूप निर्मल तथा वैश्नवों में अग्रगन्य है अब रुद्रों के वेदोक्त नाम सुनो महान, महात्मा, मतीमान, भीशन, भयंकर, रितुधवज, उर्धुकेश, पिंगलाक्ष, रुची, सुची तता कालागनी रुद्र प्रम्मा जी के दायं कान से पुलस्त, भायं कान से पुलः, दाइने नेत्र से अत्री, वामन नेत्र से करतु, नासिका छिदर से अरनी, मुक्ञ से अंगीरा एवं रुची वाम पार्ष से वाम पार्ष से प्रिगु, दक्षिन पार्ष से दक्ष, छाया से करदम, नाभी से पंच सिख, वक्ष स्थल से वोढु, कंठ देश से नारद, सकंद देश से मरीची, गले से अपांतराद, अपांतर तमा, अपांतर तमा रसानास, रसना से वसिष्ट, अधरास्ट्र से प्रजेता, वाम कुक्षी से हंस, और दक्षिन कुक्षी से यती प्रकट हुए, विधाता ने अपने इन पुत्रों की श्रिष्टी करने की आग्या दी, पिता की बात सुनकर नारद ने उन से कहा, नारद बोने जगत पते, पितामा पहले सनक सनंदन आदी जेस्ट पुत्रों को बुलाईए, और उनका विवाग कीजिए, ततपश्यात हम लोगों से ऐसा करने के लिए कहिए, जब पिता जी ने उन्हें तपश्या में लगाया है, जब पिता जी ने उन्हें तपश्या में लगाया है, तब हमें ही क्यों संसार बंदन में डाल रहे हैं, ओ, कितने खेद की बात है कि प्रभु की बुद्धी विपरीत भाव को प्राप्त हो रही है, भगवन आपने किसी पुत्रों को तो अमरित से भी बढ़कर तपश्या का कार्य दिया है, और किसी को आप विश में भी अधिक विशम विशे भूग दे रहे हैं, पिता जी जो अत्यंत निम्न खोटी के भयानक भव सागर में गिरता है, उसका करोरो कल्प बीतने पर भी उद्धार नहीं होता, भगवान पुर्शुत्तम ही सब के आदी कारण तदा निस्तार के बीज हैं, वे ही सब कुछ देने वाले भक्ती प्रदान करने वाले दास्य म भक्तों को एकमात शरन देने वाले भक्त वतसल और स्वक्ष हैं, वक्तों के प्रिये रक्षक और उन पर अनुग्रह करने वाले भी वे ही हैं, वक्तों के अराध्य तता प्राप्य उन पर मेश्वर श्री कृष्ण को छोड़ कर कौन मूढ विनाश कारी विशे में मन लगा अम्रित से भी अधिक प्रिये श्री कृष्ण सेवा छोड़ कर कौन मूर्क विशे नामक विशम विश का भक्षन अस्वादन करेगा, विशे तो स्वपन के समान नश्वर तुच्छ मित्या तथा विनाश कारी हैं, तात जैसे तीप शिखा का अग्रभाग पतंगों को मनोहर प्रतीत होता है, जैसे बंसी में गुथा हुआ मांस, मचलियों को आपातता सुखत जान पड़ता है, उसी पकार विशेई पुरुषों को विशेओं में सुख की प्रतीती होती है, परंतु वास्तम में वह मृत्यू का कारण है, ब्रह्मा जी के सामने वहां ऐसी बात करकर नारद जी चुप हो गये, वे अगनी सिखा के समान तेज से प्रकाशित हो रहे थे, पिता को प्रणाम करके चुप चाप खरे रहे, उनकी बात सुनकर ब्रह्मा जी रोस से आग बबला हो उटे, उनका मुह लाल हो गया, ओट पर फड़कने लगे, और सारा अंग धर ध कापने लगा, प्रह्मा वे पुत्रों को शाप देते हुए बोले, प्रह्मा जी ने कहा, नारद मेरे शाप से तुम्हारे ग्यान का लुप हो जाएगा, तुम कामिनियों के कृड़ा म्रिग बन जाओगे, उनके विशी भूत होगे, तुम पचास कामिनियों के पती बनो, के लिए त्यंत लोलुप, तथा नाना प्रकार के शिंगार में निपुन लोगों के, गुरू के भी गुरू हो जाओगे, गंधर्वों में श्रिष्ट पुरुष होगे, सुमुधूर स्वर से युक्त उद्दम गायक बनोगे, वीना बादन संदर्व में पारंगत तथा स तुस्तिर यौवन से युक्त होगे, विद्वान मधुर भाशिनी, शांत, सुशील, सुन्दर और सुबुद्धी होगे, इसमें संसे नहीं है, उस समय उप बम हरशन नाम से तुम्हारी प्रसिद्धी होगी, उन कामिनियों के साथ युक्तो युगों तक निर्जन बन में विहार करके फिर मेरे साप से दासी पुत्र होगे, बेटा तरंतर वैशनवो के संसर्ग से और उनकी जूठन खाने से तुम पुना श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त करके मेरे पुत्र रूप में प्रतिष्ठित होगे, उस समय मैं पुना तुम्हें दिव्वे एवं चल हो जाओ और अवश ही नीचे गिरो, प्राम्मन पुत्र से ऐसा करकर जगत पती ब्रह्मा चुप हो गये तथा और नारजी रोने लगे, उन्होंने दोनों हाथ जोर कर पिता से कहा, नारज बोले तात तात जगत कुरू, आप अपने करोध को रोकिये, आप श्रस्टा है तपश्वियों के स्वामी है, और मुझ पर आपका या करोध अकारन ही हुआ है, विद्वान पुरुशों को चाहिए कि वो कुमार्ग गामी पुत्रों को शाब दे अथवा, उसका त्याग कर दे, आप पंडित होकर अपने तपश्वी पुत्रों को शाब देना कैसे उजि परान कीजिए, जगत श्रस्टा का ही पुत्र क्यों न हो, यदि भगवान श्री हरी के चरणों में उनकी भक्ती नहीं है, तो वह भारत भूमी में सुवर से भी बढ़कर अधम है, जो पुरुश जो अपने पुर्व जन्म का स्मरन रखते हुए श्री हरी की भक्ती से यु श्रेष्ट है क्योंकि उस भजन रूपी कर्म से वह गोलोप में चला जाता है, जो गोविंद के चरणार विंदो की भक्ती रूप मनोवांचत मकरंद का पान करते रहते हैं, उन वैशनव आधी के सपर्स से सारी पृत्वी पवित्र हो जाती है, पितामह पापी लोग सनान करके तीर्थों को जो पाप दे देते हैं, अपने उन पापों का भी प्रक्षालन करने के लिए सब तीर्थ वैशनव महात्माओं का सपर्स प्राप्त करना चाहते हैं, अहो भारत वर्ष में श्री हरी के मंत्र का उपदेश देने और लेने मात्र से कितने ही मनुश्य अपने करोरों पूर्वजन्मों के साथ, अहो भारत वर्ष में श्री हरी के मंत्र का उपदेश देने और लेने मात्र से कितने ही मनुश्य अपने करोरो पूर वजो के साथ मुक्त हो गयत हैं मंत्र ग्रहन करने मात्र से मनुश्य करोरो जन्मों के पाप से मुक्त एवंशुद हो जाते हैं और पहले के कर्म को समूल नश्ट कर देते हैं जो गुरू पुत्रों पत्नियों शिश्यों सेवकों और भाई बंदूओं को उपदेश दे उन्हें सनमार्ग का दर्शन कराता है उसे निश्य ही उत्तम गती प्राप्त होती है परंतु जो गुरू शिश्यों का विश्वास पात्रों होकर उन्हें असनमार्ग का दर्शन कराता है कुमार्ग पर चलने के लिए प्रेड़ित करता है वा तब तक कुम्भी पाक नड़क में निवास करता है जब तक सूर्य और चंद्रमा का अस्तित्व रहता है वा कैसा गुरू है कैसा पिता कैसा सौमी और कैसा पुत्र है जो भगवान श्री कृष्ण के चरनार विंदो की वक्ती देने में समर्थ ना हो चतुरानन आपने पिना किसी अपराद के ही मुझे शाप दे दिया है अता बदले में मैं भी शाप दे अता बदले में मैं भी शाप दूँ तो अनुचित ना होगा मेरे शाप से संपूर्ण लोकों में कवच रोत और पूजा सहीत आपके मंतर का निश्चे ही लोप हो जाए पिता जी जब तक तीन कल्प ना बीट जाए तब तक तीनों लोकों में आप अपूज्य बने रहें तीन कल्प बीट जाने पर आप पूजनियों के भी पूजनिय होंगे सुवरत इस समय आपका यग्य भाग बन्द हो जाए वरत आदी में भी आपका पूजन ना हो केवल एक ही बात रहे आप देवता आदी के बन्दिये बने रहें पिता जी के सामने ऐसा कह कर नारत तीन कल्प बीट जाने पर आप पूजनियों के भी पूजनिये होंगे सुवरत इस समय आपका यग्य भाग बन्द हो जाए वरत आदी में भी आपका पूजन ना हो केवल एक ही बात रहे आप देवता आदी के में बन्दिये बने रहेंगे पिता के सामने ऐसा करकर नारत जी चुप हो गए और ब्रह्मा जी संतप्त हिरदे से सभा में सूस्थिर भाव से बैठे रहें सौनक जी पिता के दिये हुए उस साब के ही कारण नारत जी उप बमहर्शन नामक गंधर्व तथा दासी पुत्र हुए पिता के सामने ऐसा करकर नारत जी चुप हो गए और ब्रह्मा जी संतप्त हिरदे से सभा में सूस्थिर भाव से बैठे रहें सौनक जी पिता के दिये हुए उस साब के कारण ही नारत जी उप बमहर्शन नामक गंधर्व तथा दासी पुत्र हुए तरंतर पिता से ज्ञान प्राप्त करके वे फिर महर्शी नारत हो गए इस प्रसंग का अभी मैं आगे चल कर वरनन करूंगा